तो दोस्तों walker की height को किस तरीके से adjust करना है इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ तो सबसे पहले आपको walker को इस तरीके से उपर की तरफ stretch करना है तो आप देख सकते हैं यह first level height पे अभी adjust हो गया है तो अगर आपको इसी पे इसको fit करना है तो आप इसको lock कर दीजिए इस direction में इस button को move करेंगे अब इसके बाद आप फिर से इसको unlock कीजिए और फिर से इसको उपर की तरफ आप stretch कीजिए अब यह second level height पे adjust हो गया है अब आप फिर से इसको lock कर दीजिए अगर आपको इसी height पे इसको adjust करना है तो यह इसकी maximum height है जहाँ पे आप इसको adjust कर सकते हैं अब वापिस से अगर आपको इसको low level height पे लेके जाना है आप इसको unlock कीजिए और फिर से इसको button को press करके आप इसको नीचे की तरफ push कीजिए तो यह नीचे की height पे अभी adjust हो गया है अब आप फिर से इसको press करके इसको fold कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो useful लगे हो तो प्लीज इस वीडियो को like और share कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए थांक यू